सूप्रभात प्यारे बच्चो सूप्रभात प्यारे बच्चो, आज हमारी हिंदी की वक्षीट में कारी करेंगे और आप सभी मेरे साथ इस कारी को पूरा करेंगे प्रीविस क्लास में हमने JIM replacement हमने अंह अक्षर तक स्वारों को लिखना सिखा तπά उर उसके बाद में हमने इसे trace करना भी सिखा था, आज हम सिखेंगे, आप इसका next page open करेंगे, आज हम क्या करेंगे, प्रतिक चित्र को उनके नाम के पहले अक्षर से मिलाई, यहाँ पर हमें चित्र दिये गए हैं, यहाँ पर हमें कुछ अक्षर दिये गए, तो हमें चित्रों के नाम का जो पहल अक्षर है न हमें उनसे से मिलाना है सबसे पहला हम इस work को complete करेंगे चलिए हम इस कारे को शुरू करते हैं सबसे पहला हम इधर की चितर को देखेंगे सबसे पहला चितर देखेंगे किसका चितर दिया गया हमें अंगूर का चितर दिया गया है तो यहाँ पर हमें कौन सा अक्षर देखना है हमें ए अक्षर ए से एडी सबसे पहला अक्षर देखेंगे आप कौन सा दिया गया हमें री और उसके बाद देखेंगे आप ए ए से एडी तो हम क्या करेंगे तो यहाँ पर हम चित्र को उसके नाम के पहला अक्षर से इस तरह से मिलाएंगे अगला चित्र देखेंगे आप किसका दिया गया हमें एनक का ऐसे एनक तो यहाँ पर आप देखेंगे हमें अयक्षर कहां दिया गया है री से रिशी ऐसे एडी ऐसे एनक तो हम एनक के चित्र को इस तरह से हम अयक्षर से मिलाएंगे अगला चित्र देखेंगे आ आप इस तरफ आ जाएंगे, यहां के सभी चित्रे मिल चुके हैं, यहां पर आप देखिए, किसका चित्र है है हा, ओकली का, ओसे ओकली, तो यहां पर हमें कौनसा अक्षर देखेंगे हाप, ओ, से ओकली, तो हम यहां पर चित्रकोस्ट के, इस तरह से नाम के पहले अक्षर से मिलाएंगे अगला चित्र देखेंगे आप किसका चित्र है बताईए very good रिशी का रिशे रिशी तो यहाँ पर रिशी अक्षर दिया गया है हमें तो रिशी के चित्र को उसके नाम के पहले अक्षर से मिलाएंगे इस तरह से आपको इस वक्त को इस कारे को पूरा करना है अगला चित्र देखेंगे आप किसका चित्र दिया गया है ओरत का अउसे ओरत तो यहाँ पर हम ओरत की चित्र को अउ अक्षर से मिलाएंगे इस तरह से तो प्यारे बच्चो हमने क्या करा हमने चित्र को उसके नाम के पहले अक्षर से हमने इसे मिला न सिखा आप से हम इसी तरह से स्कारे को पूरा करेंगे नीचे देखेंगे आप हमें क्या दिया गया है यहाँ पर देखिए हमें ट्रेस किजी यहाँ पर हमें री ए आई ओ अउ अंग अहा यहां पर हमें इन अक्षरों को क्या करना है यहां पर हमें स्वर दिये गए हैं कुछ स्वर दिये गए हैं तो हमें इने ट्रेस करना है इन पर हम पैंसिल चलाएंगे सबसे पहले हम री अक्षर को ट्रेस करेंगे इस तरह से आपको इसे ट्रेस कर करना है री ए आई इसे आप अई भी बोल सकते हैं ओ औ ऑस है आउ गए अऑ अगसरा ना जसी कर दे गिजव आउन खिज सकते हैं बोल एँ bulbs ऑाट इसकते हैं भोल औी हैं वल आै उंग। नो कर दो हैं पो झातो हैं ऄाउ हैं। आच्ब आग अःंग। kettle कर देगर शो घग़् झाजन हैं lagi हैं , आगाल राभ़ झा ओता हैं करें इसी तरह से आप यहां पर इसकारे को पूरा करेंगे देखिए प्यारे बच्चों यहां पर हमने चित्रों को उसके नाम के पहले अक्षर से हमने मिला न सिखा और उसके बाद में हमने री से अहा अक्षर तक हमने इसे ट्रेस किया आप से इसी तरह से इसकारे को पूरा करेंगे आप सिखेंगे हम प्रतिक चित्र के नाम का पहला अक्षर लिखे यहाँ पर हमें चित्र दे गए है और उनके नाम का पहला अक्षर में लिखना है यहाँ पर हमें पहला अक्षर दिया गया है अंग अक्षर अंग से अंगूर यहाँ पर भी हमें पहला अक्षर लिखना है यहाँ पर भी यहाँ पर भी चित्र देखकर आप इनका पहला अक्षर लिखते जाएंगे किसका चित्र है यहाँ औरत का अउसे औरत तो आप क्या करेंगे अउसे औरत तो आप क्या करेंगे अउसे औरत अगला अक्षर देखेंगे किसका चित्र है यहाँ ओखली का अगला चित्र देखेंगे आप किसका चित्र है यहाँ ओखली का वो से ओखली अगला चित्र देखेंगे आप किसका चित्र है यहाँ ऐनक का ऐसे ऐनक यहाँ पर आप अयक्षर को लिखना सिखेंगे इस तरह से आप लिखेंगे तो यहाँ पर आप आय अक्षर को इस तरह से लिखेंगे अगला चित्र देखेंगे आप इसका चित्र देखेंगे दिया गया है हमें री रिशी का किसका चित्र दिया गया हमें रिशी का तो हम री अक्षर को इस तरह से बनाएंगे री अगला चित्र देखेंगे आप एडी का एसे एडी तो प्यारे बच्चों आज हमने क्या सीखा चित्र के नाम का पहला आक्षर हमने चित्र देखकर लिखना सीखा आप से मिसे तरह से स्कारे को पूरा करेंगे अब हम सिखेंगे रंग भरी और ट्रेस कीजी और लिखिए कौन सा अक्षर है का से क्या होता है कबूतर का से कबूतर तो यहाँ पर हमें का अक्षर को पहले हम ट्रेस करेंगे और इसके बाद हम इसे यहाँ पर लिखना सिखेंगे तो आप सभी मेंसा साथ इस कारे को पूरा करेंगे इन चोटी-चोटी डॉट पर हम पैंसल चलाएंगे सबसे पहले बनाएंगे हमें खडी रेखा इस तरह से इसके बाद आप बनाएंगे पूरा गोल और इससे जोड़ते वे ही आप क्या बनाएंगे इस तरह से नीची की तरफ आधा गोल उपर लगाएंगे आप शेश रेखा कर यह जिन बच्चे को प्रॉब्लम आती वो इस तरह से भी बना सकते हैं सबसे पहले आप इस तरह से खडी रेखा बनाएं इस तरह से आप एक गोल बनाएं पूरा गोल और उसकी बाद आप इस तरह से नीची की तरफ बनाएं आधा गोल जो कंटीनियूर नी बना सकते हैं वो इस तरह से इसे तो पार्ट में भी बना सकते हैं क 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 प्यारे बच्चों अब हम काक्षों को लिखना सिखेंगे सबसे पहले बनाना शुरू करेंगे सबसे पहले बनाएंगे आप एक खड़ी रेखा इस तरह से उसके बाद आप यहां से बनाएंगे एक पूरा गोल और इसे जोड़ते बनाएंगे आप नीचे की तरफ एक आधा गोल उपर लगाएंगे आप शेश रेखा क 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 तो प्यारे बच्चों आज हमने करक्षर को ट्रेस करा, उसके बाद में इसे लिखना सिखा, आप सेम इसी तरह से स्कारे को पूरा करेंगे, और आप सेम इसी तरह से अपना ग्रहकारी करेंगे, ग्रहकारी, प्यारे बच्चों यह आपका ग्रहकारी है, आज इस तरह से हमने क अक्षर को ट्रेस करना सिखा और उसके बाद मैं इसे लिखना सिखा आप से मिसी तर से सकारे को पूरा करेंगे यहां पर आपडेट डालेंगे आगे के वेंजन वर्ण हम अमारी अगली कक्षा में सिखेंगे